किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel D farming में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे मूंगफली की खेती के बारे में, यानी कि किसान मूंगफली की फसल से अधिक उत्पादन कैसे लें। इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे काम बताऊंगा जिनको मूंगफली में आपको समय से करना है। इन कामों को करने से आप अपने मूंगफली के उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। किसान भाइयों, मूंगफली एक ऐसी फसल है जिसका फल ज़मीन के अंदर पाया जाता है, इसलिए हमें पौधे को देखकर यह पता नहीं लगता है कि हमारा उत्पादन कितना होगा। इसके लिए हमें समय-समय पर अपनी फसल में कुछ पोषक तत्वों का प्रयोग या कुछ बातों का ध्यान रखना होता है जिससे हम अपने उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। इस वीडियो में आपको कम्प्लीटली पूरी जानकारी मिलेगी। वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखें। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में जो घंटी का निशान आया होगा उसे ज़रूर चालू करें ताकि आपको हमारी हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। किसान भाइयों, मूंगफली की फसल से अगर आप ज़्यादा उत्पादन, ज़्यादा पैदावार लेना चाहते हैं तो आपकी फसल की आपको ग्रोथ को रोकना होगा। कहने से मेरा मतलब है कि आपको मूंगफली की ज़्यादा ग्रोथ नहीं करना है। मूंगफली का फल ज़मीन के अंदर पाया जाता है। अगर मूंगफली की अनचाही ग्रोथ हो जाती है तो मूंगफली का फल अच्छी तरह से विकास नहीं कर पाता है। सभी पोषक तत्व पौधे के ग्रोथ में लग जाते हैं, जिससे हमारे उत्पादन में गिरावट आती है। इसलिए आपको मूंगफली में केवल उन्हीं खादों का प्रयोग करना है जो मूंगफली की ज़्यादा ग्रोथ को ना बढ़ाए। जैसा कि बहुत से किसान मूंगफली में यूरिया का प्रयोग करते हैं, अगर आप भी प्रयोग करते हैं तो आपको ज़्यादा मात्रा में यूरिया का प्रयोग नहीं करना चाहिए, जिससे आपकी ग्रोथ, फसल की ग्रोथ नहीं बढ़ेगी और पौधा अपने फल का निर्माण अच्छे से कर पाएगा। इसके अलावा जब मूंगफली में फल फूल आना शुरू होते हैं उस समय आप NPK पानी में घुलनशील खादों का प्रयोग करें, जिससे आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट्स मिलेगा। जब मूंगफली में फल यानी कि फल फूल आते हैं उस समय आप NPK 0 52 34 का प्रयोग कर सकते हैं, यानी कि जब शुरुआत में फूल नज़र आते हैं उस समय आप 0 52 34 का प्रयोग कर सकते हैं, जो कि आपकी फसल में फास्फोरस और पोटाश की पूर्ति करेगा। वहीं जब पौधे में मूंगफली बनना शुरू हो जाती है, यानी कि आखिरी स्टेज में जब मूंगफली 80 से 85 दिन के स्टेज में होती है, जब मूंगफली बनना शुरू हो जाती है उस समय आप NPK 0 0 50 का प्रयोग कर सकते हैं। इसकी मदद से आपके फसल को पोषक तत्वों की पूर्ति हो जाएगी। NPK 0 0 50 के माध्यम से पोटाश आपकी मूंगफली की फसल को मिलेगा, जिससे मूंगफली में दाना भराव अच्छे से होगा, दानों का आकार और दानों में एक चमक बनेगी, जिससे हमारा उत्पादन बढ़ेगा। तो आप अगर ये काम समय पर करते हैं तो आपको निश्चित तौर पर ज़्यादा उत्पादन मूंगफली की फसल से मिलता है। तो आपको इनका डोज NPK खादों का एक किलोग्राम प्रति एकड़ की दर से रखना है और मूंगफली की फसल में प्रयोग करना है। तो ये दो काम कर आप अपने मूंगफली के उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक, अपने किसान साथियों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद।